मैं प्राध्यापक L.B.Gayakawad आज और एक वीडियो लेके आपके सामने आया हूँ। आज का विषय है बूढ़े माँ-बाप। विषय की तरफ जाने के पहले मैं आपको मेरे चैनल के बारे में बताऊंगा कि मेरा चैनल मेरी खुद की मराठी की, हिंदी की और अंग्रेजी की जो भी समाज के ऊपर लिखी हुई कहानियाँ होती है या लेख होते हैं, उनको मैं वीडियो के रूप में डालता हूँ। दूसरी बात यह है कि मेरा ये चैनल हमेशा इंग्लिश लिटरेचर के वीडियो बनाकर डालता है, स्पोकन इंग्लिश के बनाकर डालता है, फोनेटिक्स फोनोलॉजी के बनाकर डालता है, सिमेंटिक और सिंटैक्टिक के बनाकर डालता है। ऐसे बहुत से वीडियोस आज तक मैंने 400 यानी 491 वीडियोस मैंने आज तक बनाकर डाले हुए हैं। वो देखिए, प्लेलिस्ट में जाइए और उसका जो भी फ़ायदा लेना है वो लीजिए। आज का विषय जो है वह विषय मैंने बूढ़े माँ-बाप पर लिया हुआ है। आजकल बूढ़े माँ-बाप की जो परिस्थिति हो गई है वह बहुत ही कठिन बन चुकी है। इसीलिए बूढ़े माँ-बाप पर कुछ विचार मंथन होना चाहिए, इसलिए मैं आज कर रहा हूँ। मुझे उम्मीद है आप मेरे से यहाँ पर सहमत होंगे, मेरे विचार से सहमत होंगे और comment बॉक्स में आपके विचार आप डालेंगे। बूढ़े माँ-बाप, पहले मैं शुरुआत करूँगा एक कविता से। चाहो माँ-बाप को इतना, रह जाए देखता समाज, कीमत माँ-बाप को आ जाए आज। सेवा करो इतनी, बुराई शर्मा जाए, हर घर में नाम अपना लिया जाए। शब्द माँ-बाप का प्यार से इतना पालो, हर कोई प्यार से कहे नाम इसका ही बोलो। नहीं मिलते माँ-बाप ऐसे ही, वो तो निर्मिति ईश्वर की, जहाँ दुनिया ईश्वर ने है बनाई फकत प्यार की। प्यार तो बैठा है माँ-बाप के सीने में, जो कुट-कुट भरा है यार के सीने में, क्यों हम कम पड़ जाते हैं उसे पाने में।
पाओ दुआएं इतनी माँ बाप की, ईश्वर भी अचंभा अचंभा जाए और कहे तुम्हारे लिए हम क्या क्या लाए। देखिए, इस कविता ने माँ बाप का वर्णन बताया है, उनका बड़प्पन और प्यार जताया है, क्योंकि आज घर घर में बूढ़े बूढ़े माँ बाप पर जुल्म किए जा रहे हैं, माँ बाप के तरफ ध्यान नहीं दिया जा रहा है। यही वास्तवता मैं आज इस वीडियो द्वारा सुनाना चाहता हूँ। सुना और पेपर में पढ़ा, बेटे ने माँ बाप को प्यार में लाकर उनका रहने का घर बेच दिया और कहा, मैं साथ आपको ले जाऊंगा, मेरे साथ चलो विदेश। माँ बाप फूले नहीं समाये और चल दिए बेटे के पीछे। बेटे ने माँ बाप को हवाई अड्डे पर बैठने को कहा, माँ बाप बैठ गए। वह टिकट लेने गया माँ बाप का तो वापस आया ही नहीं। माँ बाप अकेले क्या करते, वही के वही वह बैठ गए जमीन पर और छाती ठोकने लग गए, क्योंकि बेटे ने उन्हें प्यार में फंसाया, उनका पैसा ले लिया, घर बेचा और पैसा लेकर विदेश चला गया। भिखारी माँ बाप भीख मांगने लग गए, क्योंकि बच्चे ने उन्हें भिखारी बना दिया। भीख मांगते मांगते वह वृद्धाश्रम में बेटे के प्यार में और गम में मर गए। ऐसी अवस्था बेटा माँ बाप की कर रहा है। ऐसे बेटे को शर्म नहीं आती क्या, यह प्रश्न यहाँ पर उत्पन्न होता है। क्या कमाया उसने लिख के और पढ़ के, वह तो खुद ही भिखारी बन गया है विदेश में, क्योंकि उसके पास माँ बाप ही नहीं। आदमी तीनों विश्व का मालिक बन जाए और उसे माँ बाप नहीं हो तो वह भिखारी कहलाता है। यह विचार कवि यशवंत जी ने कहा है। संत कबीर कहते हैं, बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसा पेड़ खजूर, पंथी को जगह नहीं, फल लागे अति दूर। यह बेटा विदेश में बड़ा आदमी बना, खजूर के पेड़ सरीका वह ऊंचाई पर गया, लेकिन उसकी सहायता से किसी का ही भला नहीं हुआ, क्योंकि उसने आत्मज्ञान ही छोड़ दिया। माँ बाप को बुढ़ापे में मार दिया। ऐसे पेड़ के खजूर आपके आसपास बहुत ही मिलेंगे। माँ बाप को उन्होंने कैदी बनाकर रखा हुआ है। घरों घरों में आप यह स्थिति देख सकते हैं। माँ बाप ने कमाई स्टेट पर नाक बनकर ऐसे बच्चे बैठ गए हैं और माँ बाप को खाना तक नसीब नहीं हो रहा है। कितने माँ बाप इन खजूर के पेड़ों पेड़ों ने भिखारी बना दिए हैं। बेचारे हर दिन भीख मांग मांग कर जी रहे हैं। उन्हें देखकर दिल कांप उठता है, हृदय फुट फुट कर रोता है और बद्दुआ देने लग जाता है इन खजूर के पेड़ों को। एक बूढ़ा बाप तो मैंने खुद देखा, हर दिन उसे खाना दिया। कुछ दिनों के बाद वह आया ही नहीं। बाद में पता चला वह म्युनिसिपालिटी के बगीचे के पास मरा हुआ मिला। वह मेरे आंखों के सामने आया और मेरे आंखें पानी से भर गई। यही स्थिति माँ बाप की रही तो मानवता ही संसार से या संसार से मैं बोलूँगा बाहर हो जाएगी। वैसी भी वह ऐसे लोगों को अनिष्ट अनिष्टता से ही देख रही है। इसलिए आज हम इस पर कुछ इलाज खोजने हेतु चर्चा कर रहे हैं। ऐसे बेटों को और बेटियों को समाज ने सहायता नहीं करना चाहिए, ऐसा मेरा स्पष्ट मत यहाँ पर मैं आपको देता हूँ। मेरा ये विचार बिल्कुल ही निर्दय सरीका है कैसे बेटों पर बहुत ही कड़क शासन की ओर से यानी उपाय होने चाहिए। शासन ने ऐसे बेटे को शासन करना चाहिए, यानी पनिशमेंट इन बच्चों को मिलना ही चाहिए। माँ बाप ने बच्चों की अच्छी परवरिश करना चाहिए। यहाँ पर ऐसा दिखता है कि जो माँ बाप मर गए वृद्धाश्रम में, हो सकता है कि यह माँ बाप परवरिश में कम गिरे हैं या वह बच्चों को या अपने बेटे को अच्छी परवरिश नहीं दे सके हैं। तो यहाँ पर सभी माँ बाप ने अपने बच्चों को अच्छी सी परवरिश देना चाहिए। उन्होंने बच्चों को परवरिश देते समय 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 पर कुछ होता है, कुछ अनुभव होता है तो अनुभव के बदले में यह सब सुनाना है। यदि हम बच्चों को बोलेंगे चलो हम आपको अनुभव देते, तो बच्चे नहीं सुनेंगे। लेकिन यदि कुछ होता है, कुछ अनुभव मिलता है और वह अनुभव यदि हम बच्चों के साथ में शेयर करते हैं तो ये बहुत बड़ी बात होती है और बच्चों को संस्कार मिल जाते हैं। और ऐसी जो नौबत ये माँ बाप जो है उन पर आई और वृद्धाश्रम में वो मर गए, ऐसा नहीं हो सकता। पहले से बच्चों को शिष्टाचार का आचरण पढ़ाना चाहिए। देखिए, अपने सामने इतिहास है, आपने आपके सामने और शास्त्र है, उन शास्त्रों का सभी का इतिहास का सभी का कहना है कि बच्चों को अच्छे से अच्छे शिष्टाचार आचरण माँ बाप ने देना चाहिए। लेकिन माँ बाप भी अपने काम में ऐसे विलीन हो जाते हैं या अपने विचारों में या अपने संस्कारों में उनके संस्कार ही बुरे होते हैं, ऐसा भी होता है। और ऐसा होने के बाद वह अपने बच्चों के सामने कुछ संस्कार नहीं रख सकते और उनका ऐसा ये जो हुआ है, ये अपने बूढ़े माँ बाप का ऐसा उनका भी हो जाता है। उन्हें संत और शास्त्रों की बातें सुनाना चाहिए ताकि वह इंसानियत से जिए। देखिए, आजकल बच्चे लड़के लड़कियां इंसानियत भूल गए हैं। वह इंसानियत से जीना नहीं चाहते। इंसानियत उनको बुरी लगती है। इस इंसानियत को वह एक परंपरा या ट्रेडिशन या कुछ बेकार सी चीज कहते हैं। इसीलिए इन बच्चों को सत्संग होना चाहिए और शास्त्रों की बातें सुनाना चाहिए, संत की बातें उन्हें सुनाना चाहिए। जैसे कि अपने शिवाजी महाराज है, उनको जिजाई ने संत की बातें बताई, रामायण की बातें बताई, उसी बातों पर वह चले और आज उन्हें हम जानता राजा, उन्हें या बहुत ही अच्छा राजा या सभी का राजा उनको हम बुलाते हैं। तो यह जो नतीजा है, यह नतीजा जीजाई का, जीजा माँ का नतीजा है कि उन्होंने शिवाजी महाराज को, अपने आदरणीय शिवाजी महाराज को यह इंसानियत संत द्वारा या रामायण द्वारा पढ़ाई। माँ बाप का आचरण ही बदलना चाहिए। देखिए, कुछ कुछ माँ बाप दारू का सेवन करते हैं, कुछ कुछ माँ बाप परस्त्री के तरफ जाते हैं, कुछ कुछ माँ बाप घर में खाना नहीं लाते हैं। ऐसी बहुत सी चीज़ें हम यहाँ पर बोल सकते हैं। इसीलिए होता है ऐसा कि बच्चे यह असंस्कृत बन जाते हैं और ऐसा होने के बाद वह बच्चे माँ बाप के साथ वैसा ही करते हैं जैसा माँ बाप ने उनको सिखाया है। पैसा जो है, पैसा यह कुछ भी नहीं करता। आज पैसा है, कल नहीं होगा। पैसों से कुछ नहीं चलता, लेकिन संस्कारों से बहुत कुछ चलता है। बहुत सा पैसा है और संस्कार नहीं है तो वो बच्चा सब पैसा लुटा देगा या पैसा गमा देगा। तो आचरण ही सबसे बड़ी बात होती है, इसलिए बच्चों को आचरण पढ़ाना चाहिए। यदि आचरण अच्छा नहीं है तो बच्चे माँ बाप की परवरिश नहीं करेंगे। तो इसीलिए इस विषय के द्वारा मैं माँ बाप को कहना चाहता हूँ कि बच्चों को अच्छी परवरिश या संस्कृति या संस्कार देना चाहिए। माँ और बाप ने बच्चों के सामने आदर्शमय जीवन जीना चाहिए। देखिए, यह भी मैंने बताया कि कोई कोई माँ बाप अच्छी तरह से जीना नहीं जीते। बच्चों को कुछ तो भी संस्कार होना चाहिए, वह संस्कार वो नहीं देते और इसलिए उनका जीवन आदर्शमय नहीं बनता। जैसे कि संत है, अभी मैंने माँ जीजाई का नाम लिया, अपने जो आदर्श शिवाजी महाराज है उनका नाम लिया, शास्त्र के बारे में मैंने कहा, संतों के बारे में कहा। तो यह सब बातें बच्चों को आना चाहिए। बच्चों ने संत का ज्ञान लेना चाहिए, शास्त्रों का ज्ञान लेना चाहिए, उन्होंने सत्संग करना चाहिए, उनको समझना ही चाहिए कि अच्छाई अच्छाई है और बुराई बुराई है। ऐसा यदि माँ बाप करते हैं और बच्चों को समाज भी यदि ऐसे संभाल लेते हैं और यदि एक बेटा माँ पर या बाप पर हावी हो जाता है तो समाज या जो भी पड़ोसी होते हैं, यदि वह बच्चों को सिखाते हैं, उसके खिलाफ जाकर उसे उसी वक्त या वक्त पे कुछ मार्गदर्शन करते हैं तो ऐसी नौबत माँ बाप पर नहीं आएगी। इसीलिए समाज ने भी यह बात समझ में लेना चाहिए। माँ बाप दो होते हैं, लेकिन समाज बड़ा होता है। यदि समाज इन दो को संभाले तो समाज बहुत ही अच्छा होगा, ऐसा मुझे लगता है। और यह मेरा विचार आपको कैसा लगा, आप मुझे comment बॉक्स में बताइए। और मैं एक नए वीडियो के साथ आपके सामने आऊँगा। तब तक के लिए आपकी विदा लेता हूँ। Thank you thank you very much.